चाइना का थ्री गॉजिस डैम दुनिया का सबसे बड़ा हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लैंट है। ये डैम 37 बिलियन डॉलर यानी के करीब करीब 3 लाग करोड रुपया खर्चा करने से बन कर तयार हुआ है। यंगसी नदी पर बना हुआ थ्री गॉजिस डैम चीन के हुबाई प्रांथ में स्तित है। इस बांध की उच्छाई 181 मीटर है। लंबाई 2.33 किलोमीटर है। चोडाई 115 मीटर है। इस बांध को बनानी का मुख्य उद्दिश बाड की रोकताम और बिजली पैदा करना है। त्री गॉजिस डैम बनानी में 5,10,000 टन स्टील प्रयोग हुआ है। इतने स्टील से 60 आइफिल टावर का निर्मान किया जा सकता है। इस बांध के बननी से बिजली बनाने में प्रयोग होने वाले थड़ी 1,000,000 टन कोईले की बचचत होगी। जिससे ग्रीन हाउस एमिश में भी कमी होगी। इस बांध में इखटा किया 42 बिलियन टन पानी 175 मीटर की उचाई तक भरा हुआ है। पानी के इतने बड़े भारी जलाशय की वज़ा से प्रुत्वी का जड़त्वा गुर्न यानि की मॉमेंट ओफ इनर्श्या प्रभावित हो गया है। जिसकी वज़ से प्रुत्वी की गुमने की कुछ गती धीमी हो गई है। प्रुत्वी की गुमने की गती धीमी होने से दिन के समय अंतराल यानि की इंटरवल में 0.06 μ.s की ग्रोध हो गई है, मतलब दिन थोड़ा लंबा हो गया है। त्री गौजिस डैम बनने की वज़ा से उतरी और दक्षिनी पोल अपनी जगह से दो-दो सेंटीमिटर खिसक गए है इसके अतिरिक्त पोल्स पर प्रुत्वी थोड़ी सी चप्टी भी हो गई है भारत में जिस प्रकार टीहरी बांध बननी से लोगों को विस्तापित करना पड़ा उसी प्रकार से त्री गौजिस डैम बननी से भी कई लोगों को विस्तापित होना पड़ा त्री गौजिस डैम बननी से तेरा शहर, एक सो चालिस कजबे और सोला सो से अधिक घाव बांध के जलाशय में समा गए इसके वज़ा से करीब तेरा लाख लोगों को पुनर्वसित किया गया चीन का त्री गौजिस डैम अमेरिका की महान हुवर डैम से ग्यारा गुना अधिक बिजली पैदा करता है चीन के इस डैम से निकले 45 बिलियन क्यूबिक मीटर पानी को छोटे बांधो सुरंगो नहरों में पमिंग स्टेशन की मदद से सोला सो किलोमेडर अप्स्ट्रीम के शेत्र में प्रभावित किया जाएगा भारत के लिए त्री गौजस डैम चिंता का विशय बन सकता है भारत को आशंका है कि इस बांध के बन जाने से ब्रह्मपुत्र नदी का जल स्टर काफी नीचे गिर जाएगा और पानी में नमक स्टर बढ़ेगा इस वीडियो में हमने आपको त्री गौजस डैम के कुछ पॉजिटिव और कुछ नेगिटिव बाते बताई अगर आपको भी कुछ इन्फोर्मेशन पता है त्री गौजस डैम के बारे में और वो आप हमारे साथ शेयर करना चाते है तो प्लीज कमेंट में जरूर शेयर करें ओके गाइस तो आज के लिए बस इतना ही अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसको लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए